So welcome to Shukla ED point दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल शुक्ला एडी पॉइंट में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी का अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे समाजशास्त्र से कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो कि हमेशा से पूछे जाते हैं और हमेशा प्रश्न पत्र में जो है आपको देखने को मिल जाते हैं। वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं क्योंकि वो एग्जामिनर के द्वारा, यूनिवर्सिटी के कुछ खास व्यक्तियों के द्वारा, खास अध्यापकों के द्वारा क्या किया जाता है, उस प्रश्न पत्रों को बनाया जाता है। तो उनसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हम या फिर और कोई नहीं बता सकता जितना कि वो लोग पेपर के माध्यम से बताते हैं। तो ये के सारे के सारे प्रश्न क्या हैं, ये पेपर में आए हुए हैं, ठीक। तो ये प्रश्न क्या होंगे, अगले जो 2021 की परीक्षा होगी, आने वाले जो BA 1st year के छात्र हैं उनके लिए वीडियो है। और अगर आप Sociology पढ़ना भी चाहते हैं अच्छे तरीके से तो भी उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें इस वीडियो के अंतर्गत बुक्स वगैरह से रिलेटेड प्रश्न है, जैसे ये बुक किसने लिखी और कोई वाद हो गया उसके उसके ऊपर है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं, जैसे शारदा अधिनियम हो कब पारित हुआ तो उन्नीस सौ उनतीस में पारित हुआ, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं, ठीक। तो इन पर चर्चा करेंगे, आइए देखते हैं। और ध्यान रखिएगा BA 1st year वालों के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये लेक्चर, तो ध्यान रखिएगा BA 1st year वालों। तो समाजशास्त्र के ऐसे प्रश्न हैं ये जो परीक्षा में हर बार पूछे जाते हैं, ठीक। आइए देखते हैं। पहला प्रश्न दोस्तों कि मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन के लेखक कौन है? तो मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन के लेखक कौन है दोस्तों? तो योगेंद्र सिंह है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है, ये बात समझ लीजिए, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है पहले क्वेश्चन का, मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन के लेखक कौन है? तो कौन है दोस्तों? योगेंद्र सिंह है। अगला प्रश्न है हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र के लेखक कौन है? तो हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र के लेखक हैं दोस्तों पीबी कांगे, पीबी काने मतलब पीबी काणे। तो पीबी काणे क्या है? हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र के लेखक हैं। अगला प्रश्न है रिलीजन ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो रिलीजन ऑफ इंडिया, तो उसके पुस्तक को, इस पुस्तक के लेखक कौन है? राधा कृष्णन है, ठीक। तो रिलीजन मतलब भारतीय धर्म, भारत में धर्म या भारत का धर्म, भारतीय धर्म, ठीक। तो राधा कृष्णन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत में पिछड़ा वर्ग आयोग का प्रमुख प्रथम जो अध्यक्ष था वो कौन था? तो भारतीय पिछड़ा वर्ग दो तीन जो है दो तीन वर्ग हुए हैं। तो जो प्रथम वर्ग आयोग, पिछड़ा वर्ग आयोग जो ओबीसी का प्रथम जो है अध्यक्ष था वो कौन था दोस्तों? तो वो काका कालेलकर थे। और दूसरा है भारत में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति हुई तो कब हुई थी? उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में हुई थी, 1979 में हुई थी दोस्तों। और उस समय अध्यक्षता कौन कर रहे थे? तो बीपी मंडल कर रहे थे, ठीक। तो ध्यान रखिएगा इस बात को। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हिंदू विधवा हिंदू विधवा विवाह अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ था? तो हिंदू विधवा विवाह अधिनियम मतलब विधवा वो होती है जैसे कि किसी की शादी हो गई, उसके बाद में जो है उसका पति, उसके पति का देहांत हो जाता है, उसके बाद में जो स्त्री बचती है उसका जो है विवाह करने के लिए उनको प्रोत्साहित। पहले क्या होता था, अगर पति खत्म हो जाता था, पति का देहांत हो जाता तो पत्नी उसके साथ क्या होती, सती हो जाती थी। तो सती प्रथा बैन आप सुने होंगे, राजा राम मोहन राय और अंग्रेजों ने भी इसको बैन किया है। तो वो सारी चीज़ें हैं। तो अब हिंदू विधवा जो कहे उनको विवाह करने के लिए प्रेरित करने के लिए कानून बनाया गया। तो हिंदू में, हिंदुओं में सुधार करने हेतु ये कानून आया था और कब आया था? अठारह सौ छप्पन ईस्वी में आया था दोस्तों, ठीक।
तो अठारह सौ छप्पन ईस्वी में आया था और इसके एक साल बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई थी। तो हिंदू विवाह, हिंदू विधवा विवाह अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ था? तो अठारह सौ छप्पन ईस्वी में पारित हुआ था दोस्तों। अगला प्रश्न है कि शारदा अधिनियम कब पारित हुआ था दोस्तों? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में शारदा अधिनियम पारित हुआ था, ठीक, ध्यान रखिएगा इस बात को। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों आपका कि पवित्र एवं अपवित्र की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सारे के सारे प्रश्न आप याद कर लीजिए, फिर रट लीजिए, तीन चार बार वीडियो देखिएगा आपको पता चल जाएगा, सारे के सारे प्रश्न आपके माइंड में क्लिक करेंगे हमेशा। तो देखिए दोस्तों, पवित्र एवं अपवित्र की अवधारणा की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? तो दुर्खीम महोदय ने किया था, ठीक। अगला प्रश्न दोस्तों देख लेते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है आपका कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों पाँच जून को आपको पता होगा, पाँच जून को क्या मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। अगला प्रश्न है दोस्तों, marriage and family in India, तो भारतीय परिवार और उसकी भारत की शादियां जो विवाह है उसकी पुस्तक जो लिखी है, तो इसका जो पूरा नाम है मैरिज मतलब विवाह, एंड मतलब और, फैमिली मतलब परिवार, इन मतलब में इंडिया, तो इंडिया मतलब भारत में विवाह और परिवार, इस इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो के एम कपाड़िया है, doctor K M Kapadia, option number इसका सी करेक्ट है, ठीक। अगला प्रश्न दोस्तों देख लीजिए। अगला प्रश्न है आपका, अस्पृश्यता निरोधक अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो 1955 ईस्वी में पारित हुआ था दोस्तों, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है। और ध्यान रखिएगा ये अस्पृश्यता क्या है? अस्पृश्यता मतलब होता है छुआछूत, निरोधक मतलब होता है उसको खत्म करना, अधिनियम मतलब कानून, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा जो छुआछूत वाला कानून था, जैसे कि जो कुछ उच्च जातियां थी, जैसे कि जो है ब्राह्मण, जो जातियां, ब्राह्मण जाति के लोग या फिर क्षत्रिय जाति के लोग या वैश्य जाति के लोग क्या करते, शूद्र के यहाँ पे पानी वगैरह नहीं पीते थे। अगर वो जो है जिस कुएं पे पानी वो भरा करते थे उस कुएं पे पानी शूद्र वगैरह नहीं भरा करते थे। ये सारी जो है प्रथाएं पहले थी। पहले जो है शूद्रों को अछूत माना जाता था, उनको वेद जो है छूने का अधिकार नहीं था। अभी भी हालांकि वेद वगैरह वो नहीं छूते हैं, लेकिन मतलब उनके मन मन में ये बैठा हुआ है वही पुरानी रीति रिवाज। लेकिन अब जो है सब प्रकार के जो है इन सबको एक समान समझाता है। समानता का अधिकार चौदह से लेकर के अट्ठारह के बीच में दिया गया, भारतीय संविधान में उसको वर्णित कर दिया गया। जैसे कि चौदह में आपको है कि स्वतंत्रता का अधिकार, सॉरी समानता का अधिकार मतलब विधि के समक्ष समता अनुच्छेद चौदह में बताया गया। उसके अंदर पंद्रह में धर्म, लिंग, जाति, जन्मस्थान क्या इत्यादि के आधार पर भेदभाव किसी व्यक्ति में नहीं किया जाएगा। ठीक इसी प्रकार से अनुच्छेद सत्रह जो है भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्रह जो है आर्टिकल सेवनटीन किस बात की व्याख्या करता है? तो अनुच्छेद सत्रह कहता है कि भारत में सभी व्यक्ति समान होंगे। और ये छुआछूत वाला जो संबंधित मैटर है, छुआछूत किसी व्यक्ति को आप ये नहीं कह सकते कि आप हमको मत टच करिए, या फिर जिस कुएं से पानी हम भर रहे हैं उस कुएं से पानी आप ना भरिए, या फिर जिस नल से पानी हम ले रहे हैं उस नल से आप पानी ना लीजिए, जिस हैंडपंप से हम ले लें, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अब अनटचेबिलिटी मतलब ये सारी खत्म हो चुकी है, मतलब छुआछूत पूरी तरह से अब बैन हो चुका है इंडिया में, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद सत्रह में इसका वर्णन है, ठीक।
और अनुच्छेद अट्ठारह में उपाधियों का अंत है। ध्यान रखिए इस बात, अब अनुच्छेद पढ़ाएँगे तब उसको ध्यान देंगे, उस पर ज़्यादा विस्तार से चर्चा करेंगे। अगला है दोस्तों दहेज निरोधक अधिनियम। अब दहेज वाला, अब ये सब जो है हिंदुओं में जो ये सब क्या थी, ये कुप्रथाएँ मान लीजिए, अस्पृश्यता होगा, कुप्रथा हो गई, दहेज हो गया, ये सब भी, ये सारी कुप्रथाएँ हैं और धीरे धीरे इनको ख़त्म होना चाहिए। किसी भी समाज में परिवर्तन होना चाहिए और उसका उद्विकास होना चाहिए। प्रगति एक होती है समाज की, एक उद्विकास होता है, तो ये दोनों होने चाहिए प्रत्येक समाज में, क्योंकि बिना प्रगति के, बिना उद्विकास के ये सिस्टम वगैरह सही से नहीं चल पाएगा। अब जब प्रगति उद्विकास आपका पढ़ोगे, सेकंड ईयर में पढ़ोगे दोस्तों, ठीक। तो दहेज निरोधक जो अधिनियम है, दहेज को बैन करना मतलब इसको ख़त्म करना, तो दहेज निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में पारित हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषता है, तो भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषता क्या है दोस्तों? विविधता में एकता, इस पे हमने वीडियो बना रखी है। तो विविधता में एकता मतलब जो है विविधता में एकता मतलब अलग होते हुए भी हम लोग क्या हैं, एक हैं। मतलब विभिन्न धर्म के लोग रहते हैं, विभिन्न जात के लोग रहते हैं, लेकिन सब क्या है, एक हैं, सब एक मिल करके रहते हैं। विभिन्न जनजाति के लोग हमारे भारत में रहते हैं, विभिन्न बोलियों के लोग रहते हैं, ठीक, बहुत भा, सारी भाषाएं बोली जाती हैं। अगला है दोस्तों द अनटचेबल्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये वही छुआछूत वाली वाला मैटर है, तो इस पे ज़्यादा जो है कड़ा कदम उठाया था किसने, तो किसने उठाया था इसमें? बी आर अंबेडकर ने, भीमराव अंबेडकर, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा इस बात को दोस्तों। तो ये आपका लेक्चर जो है यहीं पे समाप्त होता है। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।